नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माननीय राज्यपाल श्री सी पी राधाकृष्णन ने आज राजभवन में आयोजित सामूहिक योगा अभ्यास कार्यक्रम में भाग लेते हुए सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि योग भारत का दुनिया को एक अमूल्य उपहार है। योग ऐसा साधना प्रक्रिया है जो शरीर को ही नहीं मन को भी स्वस्थ बनाता है। योग के माध्यम से व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक व आध्यात्मिक विकास होता है। कल की ही बात है, पश्चिम बंगाल के स्थापना दिवस के अवसर पर मैंने देखा कि एक वृद्ध महिला को चलने में कठिनाई हो रही है। मैंने उनसे पूछा कि क्या आपको दर्द हो रहा है? वो बोली, मुझे कोई दर्द नहीं है और मैं मानसिक बल के कारण इस समारोह में आई हूँ। राज्यपाल महोदय ने कहा कि योग से हम स्वतः स्फूर्त होकर बिना व्यवधान के लगातार कार्य करने में सक्षम होते हैं। योग से शरीर के जोड़ की शिथिलता समाप्त होती है, उनमें रक्त संचार बढ़ता है और वे ज़्यादा सक्रिय होकर कार्य करती है। योग को बढ़ावा देने और वैश्विक मंच पर इसके कद को ऊंचा करने में हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का उल्लेखनीय योगदान सराहनीय है। उनके प्रयास से आज पूरा विश्व पूरे उत्साह के साथ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है। कोविड उन्नीस महामारी के दौरान पूरी दुनिया ने हमारे योग अभ्यासों को अपनाया और ये संक्रमित व्यक्तियों के उपचार में कारगर साबित हुआ। उन्होंने सभी से योग को अपने दैनिक जीवन का हिस्सा बनाने तथा अन्य को भी प्रेरित करने हेतु कहा। योगा अभ्यास करने वाले शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप में स्वस्थ रहेंगे। जो करे योग वह रहे निरोग।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।